Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो इस वीडियो में हम लोग बायोलॉजी के मॉडल क्वेश्चन पेपर देखने वाले हैं और ये जो मॉडल क्वेश्चन पेपर है ना, ये NEET 2019, 2019 का है। तो ये वीडियो नंबर 5 या 6 या 7 नंबर है, तो शायद ये वीडियो नंबर 7 है। तो 10-10 क्वेश्चन की सीरीज हम लोग कर रहे हैं, 10 क्वेश्चन एक वीडियो में करा रहे हैं। तो हम लोग ये समझिए कि क्वेश्चन नंबर 61 से डिस्कस करेंगे, क्योंकि हम लोग डिस्कस किए थे 60 नंबर क्वेश्चन तक डिस्कस किए थे। तो प्लीज़ आप लोग जितनी भी वीडियो अगर ना देखे हो तो आप वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, या आप चैनल पे विजिट करें, वहाँ पे सीरीज वाइज पूरा देखें। तो ये देखिए हम लोग 60 क्वेश्चन तक डिस्कस कर चुके हैं। 61 नंबर क्वेश्चन आप लोग अच्छे से पढ़िए और लगाइए ऑप्शन कौन सा सही है। और पहले पहले फर्स्ट पे तो आप वीडियो को लाइक कर लीजिए। तो वीडियो को लाइक आप 100% आप वीडियो को लाइक ही करके जाएं। अगर आप कुछ भी इस वीडियो से सीख रहे हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, जिससे हमें पता चलता है कि आपका रिस्पांस क्या है। और नहीं देखना है तो मत लाइक करिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो लाइक 100% करें। देखिए क्वेश्चन नंबर 61 देखिए, which of the following sexually transmitted disease not completely curable. अब निम्न में से यौन संचारित रोग पूर्णतः साध्य नहीं है, इसमें पूछ रहा है सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज। सेक्सुअली मतलब सेक्स अगर, अ, मल्टीपल सेक्स करते हैं तो वो कौन सी डिजीज है जो क्यूरेबल नहीं है, ठीक नहीं किया जा सकता, और वो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज है, अ, तो नॉट कम्प्लीटली क्यूरेबल। तो भाई साहब बताइए जो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज है और वो क्यूरेबल नहीं है, तो इसमें जेनाइटल हर्पीज, तो इसमें तीन डिजीज आप लोग याद कर लीजिए जो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज होती हैं, लेकिन उनको सही नहीं किया जा सकता, तो वो जेनाइटल हर्पीज याद कर लीजिए। और एक इसी में आप हेपेटाइटिस बी याद कर लीजिए, हेपेटाइटिस बी लिख लीजिए, और एक एच आई वी लिख लीजिए। तो ये तीन disease genital herpes, H I V, hepatitis B और एच आई वी, ये नॉन क्यूरेबल होते हैं लेकिन सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज होती हैं। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सेकेंड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, how does steroid hormone, अब यहाँ पे स्टीरॉयड हार्मोन की बात हो रही है, इन्फ्लुएंस द सेलुलर एक्टिविटी। तो स्टीरॉयड हार्मोन क्या होता है, ये बाइंड करता है डीएनए टू डीएनए से एंड फार्मिंग ये जीन हार्मोन कॉम्प्लेक्स, डीएनए से बंधकर एक जीन हार्मोन कॉम्प्लेक्स बनाता है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही इस क्वेश्चन का करेक्ट हो जाएगा। Next question number, which the statement given below is not true about formation of annual ring in tree. Not true, annual ring tree जो होती है इसके रिस्पेक्ट में देखना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं दिया गया है, जो चारों स्टेटमेंट दिए गए हैं। वृक्षों में वार्षिक वलयों के बनने के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। तो एनुअल रिंग बनती है और ये जो एनुअल रिंग बनती है इसी के रिस्पेक्ट में बताना है। तो एनुअल रिंग तो हर जगह बनती है। तो ये देखिए option number differential activity of cambium cause light and dark band tissue early and late wood respectively, तो ये तो सही है। नेक्स्ट है activity of cambium depend upon variation in climate. जो कैम्बियम की एक्टिविटी होती है वो डिपेंड करती है क्लाइमेट सीजन के वेरिएंट पे, ठंडी गर्मी बरसात, लेट सीजन नाइट, तो ये सब चीज़ें। थर्ड देखिए annual ring are not prominent in trees of temperate region. शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों के वृक्षों में वार्षिक वलय सुस्पष्ट नहीं होता। एनुअल रिंग जो होती है वो टेम्परेट रीजन में एकदम सुस्पष्ट होती है, तो ये गलत हो जाएगा, नॉट दिया गया है इसलिए, और इनकरेक्ट पूछ भी रहा तो इसलिए ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 64 देखिए, what is the direction of movement of sugar in phloem. तो ये जो फ्लोएम, जैसे मान लीजिए ये आपका प्लांट है, ये प्लांट है, अब ये प्लांट है, ये जाइलम आपका है और ये फ्लोएम है। तो फ्लोएम क्या करता है, ये आपका शुगर का ट्रांसपोर्ट जो होता है ये दोनों तरफ कराता है, ऊपर भी ले जाता है नीचे भी ले जाता है। लेकिन जो जाइलम है ना, ये वाटर का ट्रांसपोर्ट ओनली यूनी डायरेक्शन में कराता है। कौन सा जाइलम यूनी डायरेक्शन में ओनली कराएगा, लेकिन जो फ्लोएम है ये आपका शुगर का ट्रांसपोर्ट, अ, ऊपर भी नीचे भी, तो बाई डायरेक्शनल में, इसलिए ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन कह रहा है फ्लोएम में शर्करा की गति की दिशा कौन सी होती है, तो द्विदिशागामी होती है, बाई डायरेक्शनल होती है। अगर वाटर की पूछता और जाइलम की लगाता तो ओनली अपवर्ड आप लगाते, only uni direction. Next question number ये देखिए, ये थोड़ा टफ क्वेश्चन था और एनसीईआरटी के से आप कह सकते हैं कि आउट, आउट था सिलेबस। ये देखिए, the shorter, shorter and longer arm of submetacentric chromosome are refer to as. अब आप बताइए कि इसमें क्या चीज़ है, तो इसमें ऑप्शन नंबर आपका फर्स्ट ही करेक्ट है, P arm and Q arm respectively. तो फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट करेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। ये देखिए, which of, which of these following method is the most suitable for disposal of nuclear waste. तो जो न्यूक्लियर वेस्ट होते हैं, अपशिष्ट पदार्थ होते हैं, न्यूक्लियर, न्यूक्लियर वेस्ट जो होते हैं वो डिस्पोज किए जाते हैं। मोस्ट सुटेबल मेथड बताना है। निम्न में से कौन सी विधि नाभिकीय अपशिष्टों के निपटान के लिए सबसे अधिक उपयुक्त है? तो ये न्यूक्लियर वेस्ट को क्या किया जाता है, ये वरी, ये देख लीजिए, bury the waste within rocks deep below the earth surface. अपशिष्ट को पृथ्वी की सतह के नीचे गहरी चट्टानों में दबा देते हैं। तो ये ऑप्शन नंबर आपका थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जो न्यूक्लियर वेस्ट होता है चट्टानों के नीचे एकदम दबा देते हैं, टेंच बना के, गड्ढे बना के।
नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखिए, ये थोड़ा क्वेश्चन आपका अच्छा क्वेश्चन है, body fluid and circulation eleventh NCERT पढ़े होंगे तो वहाँ से है। तो आप ईसीजी, ईसीजी अगर आप नहीं देखे होंगे तो ईसीजी मशीन होती है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम इसको बोलते हैं, और उसमें सिक्स लीड होती है और फोर लीड होती है। दो आपका हैंड में लग जाती है और दो आपके लेग में लगती है, और छः लीड जो होती है ये चेस्ट लीड होती है, चेस्ट में सिक्स लीड लगती है। एक lead right, right heart, right आपका आर्म में लगती है, यहाँ चेस्ट में राइट, और आपके पांच जो होती है लेफ्ट आर्म में लगती है। तो इस हिसाब से आपका ईसीजी किया जाता है। तो ईसीजी करने पे यही चीज़ आपको बताना है कि कैसे क्या चीज़ होता है। जैसे ईसीजी जब करते हैं ना तो ऐसे एनसीईआरटी में डायग्राम भी बनाया गया, ऐसे बनाया गया है। फिर ये देख सकते हैं यहाँ इसके नीचे लाके, फिर यहाँ ऊपर लाके, फिर यहाँ से यहाँ ऐसे किया गया है, फिर यहाँ टी वेव थोड़ा सा ऐसे करके, फिर ऐसे कर गया, फिर ये ऐसे किया गया है। तो इसमें जो है ये पी वेव दर्शाया गया था, और ये हो गया आपका क्यू वेव, और ये हो गया आपका आर वेव, और ये आपका नीचे वाला एस वेव, और ये टी वेव को शो किया गया है। अब इसमें जो पी वेव है, पी वेव क्या होती है? पी वेव जो होता है इसमें डीपोलराइजेशन ऑफ एट्रिया, हार्ट का मैंने ये एक रफली डायग्राम बना देता हूँ। ये हार्ट का मान लीजिए ये हार्ट का है, इसमें हार्ट में फोर चैम्बर ह्यूमन में होते हैं। ये आपका राइट एट्रिया होता है, ये राइट वेंट्रिकल होती है, और ये लेफ्ट एट्रिया होता है, और ये लेफ्ट वेंट्रिकल होती है। तो ये चीज़ हो जाएगा। अब इसमें जो पी वेव है ना, ये पी आपका शो करता है डीपोलराइजेशन ऑफ एट्रिया। ये जो डी, ये लेफ्ट राइट एट्रिया और लेफ्ट एट्रिया, इसमें पी, पी वेव पे इसमें रिपोलराइजेशन हो जाता है, क्या डीपोलराइजेशन हो जाता है। डीपोलराइजेशन मतलब कंट्रैक्शन हो जाता है इसमें एट्रिया में। और आपकी जो ये, अब इसमें क्या पूछेगा, फिर उसके बाद क्यू आर एस पूछ रहा है, क्यू आर ये Q R S, Q R S क्या है, क्यू आर एस पूछ रहा है। यहीं से तो क्या होती है Q R S, Q R S जो होती है इसमें डीपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल। अब ये जो राइट वेंट्रिकल लेफ्ट वेंट्रिकल होती है ना, यहाँ पे ऐसे लिख सकते हैं, ये ऐसे लिख लीजिए डीपोलराइजेशन, डीपोलराइजेशन ऑफ एट्रिया लिख लीजिए। अब यहाँ पे डीपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल लिख सकते हैं, और टी वेव पे क्या लिख सकते हैं, आर बी लिख सकते हैं, रिपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल। तो ये चीज़ हो जाएगा। तो और यहाँ पे पूछता है ये जो टी वेव है, काफ़ी बार पूछता है कि टी वेव मान लीजिए ये ऐसे जो बना है ना, टी वेव फ्लैट हो जाए, ऐसे सीधी हो जाए या फिर उल्टी हो जाए, तो क्या होता है, अगर मान लीजिए हार्ट में, हार्ट की जो कोरोनरी आर्टरी होती है वो ब्लॉकेज हो जाती है, जिससे एंजाइना होता है, हार्ट अटैक हो जाता है, तो उस केस में ये क्या हो जाती है, टी वेव उल्टी हो सकती है या फिर ऐसे सीधी हो जाती है। इसी से तो पता करते हैं ईसीजी में कि, अ, पेशेंट को हार्ट अटैक हुआ था या फिर कोई ब्लॉकेज है, तो ईसीजी कंफर्म कर देती है टी वेव, यहीं से कंफर्म होता है। तो चलिए अब देखते हैं पी वेव आप लगाइए, पी वेव क्या होती है, तो P wave depolarisation of atria. तो इसमें फोर्थ ऑप्शन देखिए, ये देखिए फर्स्ट को मिलाएंगे फोर्थ से, डीपोलराइजेशन ऑफ एट्रिया।
और क्यू आर एस क्या होती है? क्यू आर एस जो होती है डीपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल होती है। टी वेव क्या होती है आपकी? टी वेव जो होती है रिपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल होती है। मैंने बताया था रिपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल यहीं से तो सिस्टोल जाके एंड कर जाते हैं। और जो आपका ये बना नहीं था ये क्यू वाला, यही क्यू वेव से सिस्टोल का शुरुआत होता है, बिगिनिंग ऑफ सिस्टोल बोल सकते हैं। और जो यहाँ पे टी वेव आता है ना, टी वेव पे सिस्टोल एंड हो जाती है। तो ये चीज़। और ये डी वाला देख लीजिए, reduction in T size of wave. अगर टी साइज की जो ये बनी थी, ऐसे मैंने बनाया था, ऐसे करके ऐसे बनाया था, ये टी वेव जो बनाया था, ये कह रहा है कि अगर टी तरंग का आकार कम हो जाए, मान लीजिए ऐसे हो गया, ऐसे हो गया, सीधा हो गया, तो क्या होगा? तो अगर सीधा हो जाता है तो कोरोनरी इस्चीमिया हो जाता है। तो ये देखिए थर्ड से मिलाएंगे, कोरोनरी इस्चीमिया को ही हार्ट ब्लॉकेज बोलते हैं, कोरोनरी आर्टरी ब्लॉक कर जाती हैं। जब पूरा आप मैच करेंगे ना तो ये फोर्थ वाला आपका मैच हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, मैंने अच्छे से आपको बता भी दिया। ये देखिए ये क्वेश्चन तो ये इस क्वेश्चन मतलब ये चैप्टर जो आप ट्वेल्थ चैप्टर पढ़े होंगे, मैंने तो इतना खोल के इस चैप्टर को एकदम रख दिया था, कॉन्सेप्ट भी बताया था, थ्योरी भी कराया था और क्वेश्चन भी कराया था। ये एक भी अगर वो वीडियो आप देखेंगे ना, एक भी क्वेश्चन इस चैप्टर से गलत नहीं होगा हंड्रेड परसेंट, क्योंकि ये ट्वेल्थ एनसीईआरटी का चैप्टर नंबर सेकेंड है, sexual reproduction in flowering plant से क्वेश्चन पूछा गया है। Which one of the following statement regarding post fertilization development of flowering plant. Flowering plant कहीं पे दे दिया गया है तो आप एंजियोस्पर्म प्लांट मान के चलिए कि एंजियोस्पर्म की प्लांट की बात कर रहा है, क्योंकि फ्लावरिंग प्लांट एंजियोस्पर्मिक प्लांट ही होते हैं और इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है। पुष्पी पादपों में निषेचन के पश्चात विकास के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो पोस्ट फर्टिलाइजेशन, यहीं से क्वेश्चन पकड़ना है और अच्छे से करना है कि फर्टिलाइजेशन के बाद की जो घटना होती है उसको पोस्ट फर्टिलाइजेशन में क्या होता है। जाइगोट डेवलप इनटू एम्ब्रियो, ये तो सही है, जाइगोट का डेवलपमेंट हो जाता है एम्ब्रियो में। और सेल, ये देख लीजिए सेंट्रल सेल जो होती है वो, वो किस में चेंज हो जाती है, एंडोस्पर्म में। और ovules develop into embryo sac, ovules किस में चेंज हो जाता है, ओव्यूल्स चेंज होता है सीड में, ना कि एम्ब्रियो सैक में, तो यही गलत है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो जाएगा। और पोस्ट फर्टिलाइजेशन के बाद ओवरी तो चेंज हो जाती है फ्रूट में, तो ये सब चीज़ें सही हैं, लेकिन थर्ड ऑप्शन आपका सही नहीं है, वहाँ पे ओव्यूल्स चेंज होता है सीड में। नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखिए, select the correct written scientific name of the mango. अब मैंगो आम आपको दिया गया है और उसका साइंटिफिक नेम दिया गया है। Was first describe by Carolus Linnaeus. Carolus Linnaeus ने पहली बार, ये देखिए आम का कैरोलस लीनियस द्वारा सर्वप्रथम व्यक्त किया गया सही लिखित वैज्ञानिक नाम का चयन कीजिए।
तो ये जो मैंगीफेरा इंडिका होता है ना, इसमें मैंगीफेरा फर्स्ट जो डिनोट करते हैं वो जीनस लिखते हैं, फिर स्पीसीज लिखते हैं, फिर लास्ट में जो ऑथर्स नेम होते हैं ना उनका नाम लिखते हैं। तो ये जो जीनस लिखा जाता है ये कैपिटल लेटर से लिखा जाता है, मैंने कितनी बार क्वेश्चन में कराया है। और स्पीसीज जो लिखा जाता है वो स्मॉल लेटर से लिखा जाता है, मैंने बहुत बार कराया है। और लास्ट में तो ऑथर्स नेम लिखे जाते हैं। तो मैंगीफेरा इंडिका आपको पता होगा कि मैंगो का नाम होता है। ये देखिए मैंगीफेरा ये जीनस हो गया, यहाँ कैपिटल एम है, पहला लेटर कैपिटल एम ही होगा, उसके बाद तो छोटे ही होंगे। फिर ये इंडिका स्पेसीज है, स्पेसीज जो है ये छोटे लेटर से शुरुआत होता है, तो आई देखिए स्मॉल है और लिन लेनियस हो जाता है जो साइंटिफिक नेम है। तो इसमें फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट हो जाएगा। एकदम अच्छे से देखिए, इसमें लिन नहीं लगाया गया है, इसमें आई कैपिटल दिया दे दिया गया और यहाँ पे देखिए मैंगीफेरा इंडिका कार कार दे दिया, इसीलिए सब गलत है, लेकिन फर्स्ट ऑप्शन एग्जैक्ट आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर देखिए, ये देखिए what is the fate of the male gamete discharge in the synergid. सहायक कोशिका में स्खलित हुए नर युग्मकों का परिणाम क्या होता है। मैंने अच्छे से ये चैप्टर भाई बहुत अच्छे से बताया था, मैंने एम्ब्रियो सैक बताया था कि एम्ब्रियो सैक में कितने न्यूक्लियस, 8 न्यूक्लिएटेड 7 सेल होते हैं और इसमें 2 मेल गैमीट जाके आपके सिनर्जिड में डिस्चार्ज होती है। अब जब 2 मेल गैमीट आपके सिनर्जिड में डिस्चार्ज होगी तो फर्स्ट जो मेल गैमीट होगा, फर्स्ट मेल गैमीट जो होता है वो जाके आपका, आ, किससे, उससे जाके किससे मिलता है, आ, एक होती है, क्या होती है उसमें आपका किससे मिलेगा, गैमीट से। जो मेल गैमीट होगा वो सेंट्रल सेल से मिलती है सेकंड वाली, तो इंडोस्पर्म बनाती है, डबल फर्टिलाइजेशन होती है, वही सब कहानी होती है। तो ये देखिए all fuse with the egg, जो मेल गैमीट्स होते हैं वो डिस्चार्ज होते हैं सिनर्जिड्स में। सहायक कोशिकाएं स्खलित हुए नर युग्मों का परिणाम क्या है, ऑल फ्यूज विथ एग नहीं, वन फ्यूज विथ एग, एक एग के साथ फ्यूज करेगा and fuse with synergid nucleus, one fuse with egg के साथ और अदर फ्यूज करेगा सेंट्रल न्यूक्लियाई के साथ, तभी तो डबल फर्टिलाइजेशन हो गए। तो ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो जाएगा। मैंने अच्छे से बताया था कि जो ये आपका मेल गैमीट होता है ये किससे फ्यूज करता है, male gamete, G A M E T, male gamete fuse करता है central C E N T R A L, central cell से। सेंट्रल सेल से फ्यूज करके प्राइमरी इंडोस्पर्म न्यूक्लियस बनाता है। प्राइमरी इंडोस्पर्म जो होता है ये ट्रिप्लॉइड होता है। फिर उसके बाद यही बाद में प्राइमरी इंडोस्पर्म जाके इंडोस्पर्म में आपका चेंज होता है, ट्रिप्लॉइड इंडोस्पर्म टिश्यू होता है थ्री एन। तो ऑप्शन नंबर इसमें थर्ड ऑप्शन करेक्ट है। और ये जो चैप्टर की पूरी सीरीज है आप लोग जरूर देखिएगा चैनल पे जाके, sexual reproduction in flowering plant के नाम से आपको प्लेलिस्ट में नेम मिल जाएगी। तो 10 क्वेश्चन इस वीडियो में हम लोग डिस्कस किए, नेक्स्ट वीडियो 10 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो प्लीज़ आप लोग को क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है और आप लिंक शेयर करें अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, अपने फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर करें। 100% आपका कंप्लीट सब कुछ कराऊंगा, केमिस्ट्री, फिजिक्स, बायोलॉजी, लेकिन आपको भी हेल्प करनी पड़ेगी। Thank you, धन्यवाद।